हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके YouTube channel S M classes में।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कोलाइडल विलयन से जुड़े हुए एक most important topic purification of colloidal solution, अर्थात कोलाइडी विलयनों का शुद्धिकरण, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इसमें एक हम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे जो कि है अपोहन, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं Dialysis. इसके अलावा वीडियो में हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ और पढ़ेंगे, कोलाइडी विलयन का उपयोग, जहां पर हमें पढ़ना है डेल्टा का निर्माण, जो कि एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। तो कुल मिलाकर आज का वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जितनी भी पॉइंट आपको बताई जा रही हैं आप उसे ध्यान से सुनिए। जितने भी इमेजेस हैं और उनसे जुड़े हुए जो एग्जाम्पल हैं उन्हें ध्यान से देखिए और समझिए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम जानते हैं प्यूरिफिकेशन ऑफ colloidal solution, कि कोलाइडी विलयन को कैसे शुद्ध किया जा सकता है। जब कोई ताज़ा कोलाइडी विलयन बनाया जाता है तो इसके अंदर विभिन्न प्रकार की विद्युत अपघट्य की अशुद्धियाँ उपस्थित होती हैं और जैसा कि हम जानते हैं कि विद्युत अपघट्य की कम मात्रा की उपस्थिति के कारण कोलाइडी विलयन का स्थायित्व तो बना रहता है, लेकिन अगर विद्युत अपघट्य की मात्रा अर्थात अशुद्धि की मात्रा अधिक होती है तो जो कोलाइडी विलयन है उनका स्थायित्व घट जाता है। और स्थायित्व का मतलब मैंने आपको कई बार बताया है, मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ। स्थायित्व का मतलब है कि कोलाइडी विलयन के जो कण हैं उसमें विलयन में घूमते रहें, बैठे नहीं। अगर बैठ गए तो स्थायित्व नहीं रहेगा। तो विद्युत अपघट्य की जो ये अशुद्धियाँ होती है अगर बहुत कम है तो कोलाइडी विलयन स्थायी है, और यदि इन अशुद्धियों की मात्रा अधिक हो जाती है तो कोलाइडी विलयन अस्थायी हो जाते हैं, अर्थात उनकी स्थायित्व घट जाती है, जिससे स्कंदन होने लगता है। इसलिए किसी भी कोलाइडी विलयन में उपस्थित इन विद्युत अपघट्य की अशुद्धियों को हटाना जरूरी होता है। तो किसी भी कोलाइडी विलयन में जो अशुद्धियाँ हैं अर्थात जो विद्युत अपघट्य है, इनको हटाने के लिए हम लोग निम्नलिखित तीन विधियों का प्रयोग करते हैं। जो सबसे पहली विधि है वो है अपोहन, दूसरी विधि है विद्युत अपोहन और तीसरी विधि है अति सूक्ष्म फिल्टरन या अति सूक्ष्म निस्पंदन। तो आइए वन बाय वन हम तीनों के बारे में जानते हैं। तो हम सबसे पहले बात करते हैं अपोहन, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं Dialysis, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एग्जाम में इससे साठ नोट आते हैं। तो अपोहन क्या होता है और कैसे हम इस विधि द्वारा कोलाइडी विलयन को शुद्ध करते हैं, इन सभी बातों को हम लोग डिस्कस करते हैं। तो हमने देखा है कि जो जंतु झिल्ली से किसी कोलाइडी विलयन में विलय आयनिक और अनआयनिक पदार्थों के कण निकल जाते हैं, जिन्हें हम अशुद्धि कहते हैं, लेकिन जंतु झिल्ली से कोलाइडी कण बाहर नहीं निकल पाते। जब मैंने आपको पहला वीडियो बनाया तो उसमें मैंने बताया था ग्राहम का एक नियम था और ग्रैहम के अनुसार जो हम लोगों ने पढ़ा था कि जो कोलाइडी विलयन होते हैं या कोलाइडी कण होते हैं वो पार्चमेंट झिल्ली से या जंतु झिल्ली से छनते नहीं हैं। तो जब कोलाइडी विलयन इस झिल्ली से नहीं छनते, लेकिन जो अशुद्धियाँ होती हैं इस झिल्ली से छन जाती हैं। तो जंतु झिल्ली के इस गुण का उपयोग हम कोलाइडी विलयन को शुद्ध करने में करते हैं। तो कैसे करते हैं, आइए हम लोग इमेज के थ्रू समझते हैं। तो एक जंतु झिल्ली से बने पात्र में अशुद्ध कोलाइडी विलयन भरते हैं और इस कोलाइडी विलयन से भरे हुए पात्र को पानी में रख देते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा होगा। तो आप डायग्राम में देख सकते हैं कि एक पार्चमेंट मेम्ब्रेन है जो कि एक जंतु झिल्ली है और उसके अंदर colloidal solution है और इसके अलावा कुछ अशुद्धियाँ हैं। तो colloidal solution को इंग्लिश में लिखा है कोलाइडल पार्टिकल्स और जो अशुद्धियाँ हैं उसको लिखा गया है क्रिस्टलॉइड। तो क्रिस्टलॉइड क्या होते हैं, colloidal solution क्या होते हैं, मैंने फर्स्ट पार्ट में आपको बताया है और आप colloidal solution तो पढ़ते आ रहे हैं। तो जो क्रिस्टलॉइड होती हैं ये अशुद्धियाँ होती हैं और ये छोटे कण होते हैं। तो अब हम क्या कहते हैं, पार्चमेंट मेम्ब्रेन में जो अशुद्ध colloidal solution है उसको हम भर लेते हैं और फिर एक ऐसे पात्र में रखते हैं जिसमें पानी भरा हुआ है। तो पानी में जब हम इसको डुबोते हैं तो विसरण के कारण जो इसके अशुद्धियाँ हैं, क्रिस्टलॉइड हैं, वो धीरे-धीरे पानी में चले आते हैं और इस प्रकार से पार्चमेंट मेम्ब्रेन के अंदर सिर्फ बच जाता है आपका colloidal solution. तो यदि हम बात करें जंतु झिल्ली के गुण के अनुसार जो कोलाइडी विलयन में उपस्थित जो अशुद्धियाँ होती हैं वो झिल्ली के बाहर स्थित पानी में विसरित हो जाती हैं और इस तरह धीरे-धीरे पूरी अशुद्धियाँ झिल्ली से बाहर होकर पानी में चली जाती हैं। तो इसके लिए आपको विसरण पता होना चाहिए। अगर आपने Class 12 में पढ़ा होगा तो विसरण होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ। जब कोई कण, चाहे वो ठोस हो, द्रव हो या फिर गैस हो, वो अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जाता है तो उसे हम बोलते हैं विसरण। तो जो पार्चमेंट मेम्ब्रेन में भरा हुआ colloidal solution है उसकी सांद्रता अधिक है, लेकिन जब वो पानी में रखा जाता है तो पानी में सांद्रता क्या होती है, कम होती है। तो इसके जो कण हैं अधिक सांद्रता से किधर जा रहे हैं, कम सांद्रता की ओर, मतलब कोलाइडी विलयन से जा रहे हैं पानी में। तो इसलिए यहाँ पर क्या हो रहा है, विसरण हो रहा है। तो विसरण गुण के कारण ही उसमें जो अशुद्धियाँ होती हैं वो जल में चली जाती हैं और उसमें जो पात्र देख रहे हैं उसमें एक तरफ से पानी डाला जाता है और दूसरी तरफ से पानी निकलता रहता है, क्योंकि वो अशुद्धियों को बार-बार धोकर अपने साथ बाहर निकलता रहता है। और ये पूरी प्रक्रिया कहलाती है अपोहन और इस विधि द्वारा कोलाइडी शुद्धिकरण को हम अपोहन विधि कहते हैं। तो अभी जब हम लोगों ने ऊपर की ओर अपोहन विधि पढ़ा तो ये जो विधि है बहुत ही धीमे चलती है। क्यों? क्योंकि इसमें जो विद्युत अपघट्य होते हैं या जो अशुद्धियाँ होती हैं बहुत धीरे-धीरे विसरित होती हैं, इसलिए इसमें बहुत अधिक समय लगता है।
इसलिए ऊपर वाली जो अपोहन विधि है उसमें जंतु झिल्ली वाले पात्र में कोलाइडल विलयन भरा हुआ होता है और इसके दोनों तरफ इलेक्ट्रोड्स लगा देते हैं। नाम में क्या है, जो हम लोग विधि पढ़े वो क्या है, विद्युत अपोहन, मतलब अपोहन हो रहा है लेकिन विद्युत के द्वारा। तो इसलिए विद्युत उत्पन्न करने के लिए हम क्या यूज़ करें, इलेक्ट्रोड का। तो जब हम क्या करते हैं कि सेम वैसे ही मेम्ब्रेन में हम भर देते हैं कोलाइडी विलयन और दो इलेक्ट्रोड्स लगा देते हैं, और जब इन दोनों इलेक्ट्रोड्स पर विद्युत क्षेत्र लागू कर देते हैं तो विद्युत अपघट में उपस्थित जो आयन होते हैं वे विपरीत आवेशित इलेक्ट्रोड की तरफ तीव्र वेग से गति करते हैं और अपोहन की घटना बहुत शीघ्रता से संपन्न होती है। अर्थात इस विधि में विद्युत अपघट आयनिक अशुद्धियों को किसी कोलाइडी विलयन से तीव्रता से अलग किया जा सकता है और ऐसी विधि को हम बोलते हैं विद्युत अपोहन विधि। तो जैसा कि इमेज में आप देख सकते हैं, आपके बाएं तरफ केवल अपोहन विधि दिया हुआ है और जो दाएं तरफ दिया है वो दिया है आपको विद्युत अपोहन। तो विद्युत अपोहन में आप अपोहन की भांति सभी चीज़ें, बस आपको दिख रहा होगा कि दो इलेक्ट्रोड्स बढ़े हुए हैं। आप कलर एरो से देख सकते हैं कि आपको दोनों इलेक्ट्रोड्स दिखाई दे रहे होंगे। तो ये दोनों इलेक्ट्रोड में जब हम करंट पास करते हैं तो करंट देते ही वो परचामेंट झिल्ली के अंदर जो अशुद्धियाँ होती हैं, जो आयन होते हैं, अगर पॉजिटिव आयन है तो वो निगेटिव प्लेट की ओर जाएगा, अगर निगेटिव आयन है तो वो पॉजिटिव प्लेट की ओर जाएगा। तो इस प्रक्रिया में बस यही फ़ायदा है कि जो टाइम होती है उस टाइम की बचत होती है, क्योंकि अपोहन में बहुत अधिक समय लगता है परंतु विद्युत अपोहन में बहुत कम समय लगता है। बाकी दोनों का जो तरीका है वो सेम है। आइए नेक्स्ट बात करते हैं हम तीसरी विधि की, अति सूक्ष्म फिल्टरन या इसे हम बोलते हैं अति सूक्ष्म निस्पंदन, इंग्लिश में बोलते हैं अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। तो यदि अगर हम बात करें साधारण फिल्टर पेपर के छिद्रों का आकार वो बहुत बड़ा होता है, इनसे होकर अशुद्धियाँ तो बाहर निकल जाती हैं और साथ ही साथ साथ विलायक के जो कण होते हैं और कोलाइडी कण भी इस फिल्टर पेपर से बाहर निकल जाते हैं। इसलिए किसी अशुद्धि को कोलाइडी विलयन से दूर करना बहुत ही कठिन होता है। तो कोलाइडी विलयन को हम साधारण फिल्टर पेपर के द्वारा अलग नहीं कर सकते। यदि हम साधारण फिल्टर पेपर के द्वारा अगर अलग करते हैं तो जो कोलाइडी कण हैं इन छिद्रों से बाहर निकल आते हैं, क्योंकि जो फिल्टर पेपर होते हैं, साधारण फिल्टर पेपर, उनमें जो पोर होते हैं, जो छिद्र होते हैं, वो बहुत बड़े होते हैं। तो इस विधि में हम साधारण फिल्टर प्रयोग, फिल्टर पेपर का प्रयोग नहीं करते। तो यदि हम फिल्टर पेपर के जो छिद्र हैं उनका आकार कम कर दें या उनकी साइज जो कम कर दें तो आसानी से हम फिल्टर पेपर के द्वारा कोलाइडी विलयन को शुद्ध कर सकते हैं। तो साधारण फिल्टर पेपर के छिद्रों का आकार घटाने की प्रक्रिया को, जिससे केवल इस फिल्टर से अशुद्धियों के कण ही विसरित हो सकें, कोलाइडी के कण नहीं, अति सूक्ष्म फिल्टरन या अति सूक्ष्म निस्पंदन कहलाता है। और इस प्रक्रिया के बाद बने साधारण फिल्टर को अति सूक्ष्म फिल्टर कहा जाता है। तो हमें कुछ करना नहीं है, इसमें बस आपको इतना होना चाहिए पता कि जो साधारण फिल्टर पेपर होता है उससे हम कोलाइडी विलयन छानते हैं तो वो छन जाएंगे, क्योंकि उसमें जो पोर होते हैं, छिद्र होते हैं, बहुत बड़े होते हैं। अब इन छिद्रों को छोटा करके जब हम कोलाइडी विलयन को छानते हैं तो कोलाइडी विलयन में उपस्थित जो अशुद्धियाँ होती हैं वो तो अलग हो जाती हैं क्योंकि उनके कण छोटे होते हैं, लेकिन जो कोलाइडी कण होते हैं वो बड़े होते हैं, वो अलग नहीं हो पाते। तो इसलिए इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं अति सूक्ष्म फिल्टरन विधि। तो ये कोई इतना इम्पोर्टेंट है नहीं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो है अपोहन, जिसे हम इंग्लिश में Dialysis कहते हैं। तो आप Dialysis को अच्छे से याद कर लीजिएगा और उसको समझिएगा। आइए एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं जो कि शॉर्ट नोट के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। कोलिडियन क्या है? अक्सर आपको कोलिडियन पूछा जाता है तो आपको दिमाग में होगा colloidal solution को ही कोलिडियन कहते हैं, बट ऐसा नहीं है। तो कोलिडियन क्या होता है पहले ये जान लीजिए। तो जब हम सेलुलोज नाइट्रेट या नाइट्रोसेलुलोज का एथिल एल्कोहल या फिर ईथर में चार प्रतिशत विलयन बनाते हैं उसी को हम बोलते हैं कोलिडियन। मैं आपको फिर से समझा देता हूँ कि जब हम एथिल एल्कोहल लें या फिर ईथर लें, अब उसमें हम नाइट्रोसेलुलोज या फिर सेलुलोज नाइट्रेट को घोलकर विलयन चार प्रतिशत बनाते हैं, मतलब जो इसकी सांद्रता जो होती है वो चार प्रतिशत होती है, तो ऐसे विलयन को हम बोलते हैं कोलिडियन। आइए चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर जो है कोलाइडी के उपयोग। तो एग्जाम में इससे डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि कोलाइडी के उपयोग क्या है। इसमें कुछ ऐसे बीच में पॉइंट हैं वो उससे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे डेल्टा का निर्माण कैसे होता है, मिसल क्या होते हैं, तो ऐसे कुछ पॉइंट हैं जो कि आपके एग्जाम में आते हैं। तो आइए हम कोलाइडी के उपयोग पढ़ते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है आहार के रूप में। तो दूध, दही, मक्खन, हलवा, आइसक्रीम आदि कोलाइडी का उपयोग हम आहार के रूप में करते हैं। तो जितने भी आपने एग्जाम्पल देखे ये सभी क्या है, एक तरह से colloidal solution है। दूसरा हम बात करते हैं जल के शुद्धिकरण की। तो अशुद्ध जल में मिट्टी के कणों से बना ऋण आवेशित कोलाइडी विलयन होता है। इसे शुद्ध करने के लिए हम क्या डालते हैं, फिटकरी डालते हैं, मैंने पहले ही बताया था। तो फिटकरी की उपस्थिति में जो धन आवेशित एल्युमिनियम के आयन होते हैं वो मिट्टी के ऋण आवेशित कणों को उदासीन करके स्कंदित कर देते हैं, जिसके कारण जो अशुद्धियाँ होती हैं, जो धूल के कण होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं। और मैंने बताया था कि जब कोई कण नीचे बैठ जाता है या कोलाइडी कण नीचे बैठते हैं तो उसको हम बोलते हैं स्कंदन। तो अशुद्धियाँ नीचे बैठ जाती हैं और इस प्रकार जो जल होता है वो शुद्ध हो जाता है। बढ़ते हैं अगले उपयोग की ओर, वहित मल के निस्तारण में। तो शहर की गंदी नालियों का पानी वहित मल कहलाता है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं सीवेज। तो यह गंदगी से बना ऋण आवेशित कोलाइडी कण होता है। इसके निस्तारण के लिए इसे एक कुंड में एकत्रित करके इसमें इलेक्ट्रोड लगाकर विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। इससे गंदगी के जो ऋण आवेशित कण होते हैं वो एनोड द्वारा उदासीन होकर स्कंदित हो जाते हैं तथा जल साफ हो जाता है। इस साफ जल का उपयोग सिंचाई के रूप में एवं कचरे का उपयोग खाद के रूप में किया जाता है। तो इसमें जो गंदगी होती है, जो सीवर में बैठा होता है, उसका यूज़ खाद में करते हैं खेतों में, और जो पानी साफ होती है उसका यूज़ कर लेते हैं सिंचाई में। अगला जो उपयोग है वो है चर्म शोधन में, अर्थात चमड़ा व्यापार में जो होता है चमड़े को साफ करने में। तो चमड़ा प्रोटीन के कणों से बना एक धन आवेशित कण होता है। इसके शोधन के लिए इस पर टेनिन, याद रखिएगा टेनिन एक केमिकल है जो कि चर्म शोधन मतलब चमड़े की सफाई में प्रयोग किया जाता है, और यह एक ऋण आवेशित कोलाइडी सोल्यूशन है। तो चमड़ा धन आवेशित है और टेनिन क्या है, ऋण आवेशित colloidal solution है। अब ये आपस में पारस्परिक क्रिया करेंगे तो मैंने पहले भी बताया है कि धन आवेशित और ऋण आवेशित अगर कोलाइडी कण आपस में क्रिया करें तो भी स्कंदन होता है। तो इनके पारस्परिक मिलने से स्कंदन होता है और जो चमड़ा होता है साफ हो जाता है और उसमें दुर्गंध भी नहीं आती। बढ़ते हैं कोलाइडी विलयन के अगले उपयोग की ओर, औषधियों में। तो कोलाइडियों का अधिशोषण क्षमता अधिक होने के कारण इनका उपयोग औषधि के रूप में किया जाता है। जैसे अगर हम बात करें आजिरोल एवं प्रोटाजियोल चांदी को रक्षित कोलाइडी विलयन कहते हैं। इसका उपयोग आँखों की पलकों के रोगों के उपचार में किया जाता है। उसी तरह एंटीमनी कोलाइडी का उपयोग कालाजार रोग में उपचार के लिए किया जाता है। उसके अलावा गोल्ड अर्थात A U, copper, iron, calcium, manganese आदि धातुओं के कोलाइडल का उपयोग स्वास्थ्यवर्धक टॉनिक के रूप में किया जाता है। और गंधक से बना जो कोलाइडी गंधक होता है इसका उपयोग कीटाणुनाशक के रूप में किया जाता है। तो कुछ ऐसी औषधियाँ होती हैं जो colloidal solution के रूप में रहती हैं और हमें बेनिफिट पहुंचाती हैं, जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया। आइए नेक्स्ट उपयोगिता की बात करते हैं, रक्त स्राव को रोकने में। तो हम सभी जानते हैं कि चोट लगने पर रक्त बहुत तेज़ी से बहता है, तो रक्त कैसे रुकता है? तो रक्त एल्ब्यूमिन से बना एक कोलाइडी विलयन है। इसमें ऋण आवेशित कण होते हैं। रक्त स्राव को रोकने के लिए फेरिक क्लोराइड विलयन या फिटकरी का ताज़ा विलयन काम में लेते हैं। इसमें उपस्थित जो आयरन या एल्युमिनियम के कण हैं, जैसे फेरिक क्लोराइड से मिल जाएगा आयरन और फिटकरी से क्या मिल जाएगा एल्युमिनियम। तो ये जो आयन होते हैं धनावेशित होते हैं और एल्ब्यूमिन क्या होता है, ऋण आवेशित होता है। तो धन आवेशित और ऋण आवेशित आपस में मिलेंगे, स्कंदन होगा, तो जो ब्लड के कण होंगे वो नीचे बैठ जाएंगे, जमा हो जाएंगे। इस प्रकार जो रक्त का थक्का होता है वो जम जाता है और रक्त स्रावण अर्थात रुधिर का बहना रुक जाता है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि रक्त के जमने में भी कोलाइडी विलयन की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। बात करते हैं कोलाइडी विलयन की अगली उपयोगिता की, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कॉमर्शियल वे में अगर देखा जाए, हम सभी जानते हैं कि जो फैक्ट्रियाँ होती हैं उनसे धुएँ निकलते हैं और उनमें अनेक कण होते हैं जो कि हमारे लिए हानिकारक हैं। तो फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआँ कार्बन व धूल के कणों का बना एक ऋण आवेशित कोलाइडी विलयन होता है। यह प्रदूषण युक्त होता है, अतः इसे प्रदूषण रहित बनाने के लिए इसे एक विशेष प्रकार के यंत्र से गुजारा जाता है, जिसे हम बोलते हैं कॉन्ट्रेल ध्रुम अवक्षेपक। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हम इसे क्या कहते हैं, जो इनके धूल के कण हैं, कार्बन के कण हैं, इसे गुजारते हैं कॉन्ट्रेल ध्रुम अवक्षेपक से। तो इस यंत्र में प्रबल एनोड धन आवेशित होते हैं, जो कि उच्च वोल्टता की विद्युत धारा प्रवाहित करने पर धुएँ में उपस्थित जो कार्बन व धूल के ऋण आवेशित कण होते हैं, इस एनोड अर्थात धन प्लेट पर चिपक जाते हैं और चिपक कर क्या हो जाते हैं, उदासीन हो जाते हैं, क्योंकि प्लस माइनस मिलेगा तो क्या हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा। और जहाँ उदासीन हुआ वो स्कंदित हो जाएगा, मतलब धूल के कण और कार्बन के कण क्या होंगे, नीचे बैठ जाएंगे और इस प्रकार प्रदूषण रहित धुआं बाहर निकलता है। चलते हैं कोलाइडी विलयन की अगली उपयोगिता की ओर, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डेल्टा का निर्माण। तो आप सभी जानते हैं डेल्टा क्या होता है, जहाँ पर नदी और समुद्र मिलते हैं वहाँ पर क्या होते हैं, बालू के टीले दिखाई देते हैं, मतलब एक त्रिकोण संरचना बनती है मिट्टी और बालू के ढेर का, उसी को हम बोलते हैं डेल्टा। अब ये डेल्टा बनता कैसे है, पहले मैं आपको समझा दूं। तो जो नदी का जल मिट्टी के कणों से बना ऋणावेशित कोलाइडी विलयन होता है, जब नदियाँ समुद्र में मिलती हैं तो समुद्र में नमक होता है, हम सभी जानते हैं। तो नमक एक तरह से विद्युत अपघट्य का कार्य करता है, क्योंकि इसमें N A plus, potassium, magnesium ये सब पाए जाते हैं। जबकि जो नदी है, नदी में धूल के कण ऋणावेशित होते हैं। तो जहाँ पर नदी और समुद्र आपस में मिलते हैं वहाँ पर स्कंदन हो जाता है और इस स्कंदन के फलस्वरूप उस स्थान पर मिट्टी का ढेर लग जाता है। इससे नदी का जल दो भागों में बढ़ जाता है और इसके फलस्वरूप मिट्टी के ढेर से त्रिकोण संरचना बनती है, जिसे हम बोलते हैं डेल्टा, जैसा कि इमेज में आप देख सकते हैं। मैं ये पॉइंट आपको फिर से समझा देता हूँ। जैसा कि इमेज में देख रहे हैं, एक तरफ से नदी आ रही है, दूसरे तरफ से समुद्र का जल आ रहा है। तो नदी में मिट्टी के कण होते हैं जो कि ऋण आवेशित होते हैं और जो समुद्र है उसमें नमक होता है जिसमें कि सोडियम, पोटेशियम ये सब आयन होते हैं। तो जब ये दोनों आपस में मिलते हैं तो नदी का जो मिट्टी है वो colloidal solution है और जो समुद्र का NaCl है ये एक विद्युत अपघट्य है। और मैंने बताया था कि जब हम colloidal solution में विद्युत अपघट्य डालते हैं तो वो स्कंदित हो जाता है। तो जहाँ पर नदी और समुद्र मिलते हैं वहीं पर स्कंदन होता है तो धूल के कण नीचे की ओर बैठ जाते हैं और एक त्रिकोणीय संरचना बनाते हैं जिसे हम कहते हैं डेल्टा। आई होप कि आप, आपको समझ में आ गया होगा इमेज में देखकर। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आइए नेक्स्ट बात करते हैं हम रबर उद्योग में। तो रबर, रबर कणों का जल में बना एक ऋण आवेशित कोलाइड होता है। इसको उबालने से इसके कणों पर उपस्थित प्रोटीन का रक्षक परत टूट जाता है और विलयन में यह रबर अवक्षेपित हो जाता है। इस अवक्षेपित रबर में सल्फर मिलाकर वल्कनीकृत रबर प्राप्त किया जाता है। तो वल्कनीकृत रबर क्या होता है, आगे जब हम चैप्टर पढ़ेंगे वहाँ पर आएगा। बस यहाँ पर मैं बता दे रहा हूँ, रबर में सल्फर मिलाकर कठोर करने की प्रक्रिया को हम बोलते हैं वल्कनीकृत। तो इस प्रकार रबर की प्रत्यास्था अधिक होती है। यदि किसी वस्तु पर रबर की परत चढ़ानी हो तो उस पर वस्तु का एनोड बनाकर उसे रबर के ऋण आवेशित कोलाइडी विलयन में डाल देते हैं और जब विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो रबर पर उपस्थित ऋण आवेशित कण एनोड रूपी वस्तु पर स्कंदित होकर परत का निर्माण कर लेती है। तो रबर उद्योग में हम सेम colloidal solution और जो विद्युत धारा द्वारा स्कंदन करना है इसको यूज़ करते हैं। तो इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप इस पॉइंट को समझ पाते हैं तो ठीक है, नहीं तो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। बढ़ते हैं अगले उपयोगिता की ओर, फोटोग्राफी में। तो फोटोग्राफी में जिलेटिन युक्त सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग किया जाता है कोलाइडी विलयन के रूप में। तो इसमें जो जिलेटिन होता है रच्छी कोलाइडी का कार्य करता है। जिलेटिन युक्त सिल्वर ब्रोमाइड को सेलुलॉइड की परत पर लेपित करके फोटोग्राफी फिल्म तैयार की जाती है। बढ़ते हैं अगली उपयोगिता की ओर, बारिश में। तो बादलों में परिक्षिप्त प्रवस्था द्रव व परिक्षेपण माध्यम गैस होता है। मैंने आपको पीछे कोलाइडी विलयनों के प्रकार में ये बताया हुआ है। तो बादल में क्या होता है, परिक्षिप्त प्रवस्था द्रव होती है और परिक्षेपण माध्यम गैस होता है। तो शीतल वायु में बादलों में उपस्थित जो जल वाष्प के कण संघनित होकर छोटे-छोटे जल बिंदु के रूप में धारण कर लेते हैं। यह जल बिंदु आपस में टकराकर बड़े हो जाते हैं और इस प्रकार जल बिंदु के रूप में धरती पर गिरने लगते हैं। कभी-कभी धन आवेशित व ऋण आवेशित कोलाइडी बादल के रूप में आपस में टकराते हैं और परस्पर स्कंदन द्वारा बारिश होती है। इन बादलों पर वायुयानों द्वारा विद्युत अपघट्य का छिड़काव करके भी कृत्रिम बारिश की जाती है। तो यदि अगर बारिश नहीं होती है तो कृत्रिम बारिश करने के लिए क्या करते हैं, इनके ऊपर विद्युत अपघट का छिड़काव कर देते हैं और विद्युत अपघट का छिड़काव करते ही जो जल के बूंदें होती हैं धन आवेशित और ऋण आवेशित आपस में चिपक जाती हैं और स्कंदित हो जाती हैं और बारिश होने लगता है।
लास्ट जो उपयोगिता है, आकाश का रंग नीला दिखाई देना। तो वायुमंडल में उपस्थित धूल एवं जल के कण निरंतर उड़ते रहते हैं, हम सभी जानते हैं। यह कण प्रकाश के नीले भाग को परिकिरणित करते हैं। जब यह प्रकाश हमारे आँखों पर पहुंचती है तो हमें आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। क्यों दिखाई देता है? क्योंकि नीले प्रकाश का जो तरंग दैर्घ्य होता है वो सबसे कम होता है, अतः यह घटना प्रकाश के परिकिरण का ही कारण होता है। अब आपके दिमाग में ये बात होगी कि सर ने बताया है कि जो प्रकाश के कण के परिकिरण और यहाँ पे तो फिजिक्स की चीज़ें हैं, यहाँ पर कोलाइडी विलयन क्यों हुआ? यहाँ पे कोलाइडी विलयन का कोई बात ही नहीं है, तो यहाँ पर ये बात क्यों बताई गई कि आकाश का रंग नीला कोलाइडी विलयन से होता है? तो मैंने एक टॉपिक आपको प्रॉपर्टी बताया था कोलाइडी विलयन से, टिंडल प्रभाव। और टिंडल प्रभाव में आप सभी जानते हैं कि जब प्रकाश कोलाइडी कणों से टकराती है तो प्रकाश का क्या करती है? प्रकीर्णन करती है। और टिंडल प्रभाव में हम लोगों ने पढ़ा था जब प्रकाश टकराकर परावर्तित होती है तो उसमें चमक उत्पन्न होती है और इस घटना को हम बोलते हैं टिंडल प्रभाव। चूँकि टिंडल ने खोजा था इसलिए उसे टिंडल प्रभाव कहा जाता है। तो सेम वही घटना आकाश का नीला रंग दिखाई देने में भी होता है। क्यों होता है? क्योंकि वायुमंडल में धूल के कण और जल के कण निरंतर उड़ते हैं और जब प्रकाश इस पर पड़ता है तो इसमें जो नीले रंग की जो प्रकाश होती है वो टकरा कर वापस लौट आती है और हमारे आंखों तक पहुंचती है, जिस कारण हमें आकाश नीला दिखाई देता है। तो ये घटना आपका प्रकाश परिकिरण भी है, बट कोलाइडी कणों की तरह है। तो I hope आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, जिसमें कि हम लोगों ने कोलाइडी कणों को कैसे शुद्ध किया जाता है और कोलाइडी कणों का क्या उपयोग है, इसके बारे में हम लोगों ने जाना। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो आप हमें कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई करूँगा। वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए। आप हमें प्रोत्साहित करने के लिए कमेंट भी कर सकते हैं, अच्छे कमेंट भी कर सकते हैं, ताकि हमारा मनोबल बढ़ता रहे और हम ऐसे ही अच्छे वीडियो आपके लिए बनाते रहें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।